श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। महाराष्ट्र राज्य के नांदेड़ जिले के तालुका अर्धापुर ग्राम कोंडा में गुरुजी पंडित pradeep mishra जी के द्वारा श्री कुलेश्वर महादेव शिव महापुराण कथा आज पूर्ण हो चुकी है। आज की कथा में गुरुजी ने आगामी कथा की जानकारी दी है। कथा लिस्ट देखने के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। आज की कथा में गुरुजी ने दो विशेष उपाय की जानकारी दी है जो सभी के लिए सुनना बहुत आवश्यक है। साथ ही आपको शिवलिंग पर किस प्रकार से जल चढ़ाने से मन चाहे रिश्ते की प्राप्ति होती है, उसकी भी जानकारी आपको इसी वीडियो के अंत में प्राप्त होने वाली है। आज 29 अगस्त सातवें दिन की कुलेश्वर शिव महापुराण कथा में गुरुजी ने कुल 13 उपाय पत्र उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुन पाए हैं तो पूरी कथा का रास्ता आपको इस छोटे से वीडियो से प्राप्त होने वाला है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। अपने नगर का, अपने खेड़े का, शहर का एक व्यक्ति भी अगर शिव महापुराण कथा में जाकर बैठ जाता है तो पूरे क्षेत्र का कल्याण कर देता है। भगवान से एक विनती किया करो, हमारे परिवार में, हमारी कॉलोनी में, हमारे गांव में, हमारे शहर में एक शिव भक्त ज़रूर पैदा करना ताकि वो पूरे क्षेत्र को पार लगाने वाला हो। बढ़ते हैं आज की कथा की दूसरी जानकारी की ओर। शिव महापुराण की कथा कहती है, समझे नहीं आपसे वो नहीं समझेंगे किसी के बाप से। जो अपने भाई, माता पिता, बड़ों की बात नहीं सुनते, नहीं समझते, वो किसी अन्य की बात भी नहीं समझ सकते। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। अनीता जी नांदेड़ से पत्र लेकर आए। 3 साल पहले मेरे पति हार्ट अटैक से चले गए। मेरे दोनों बेटे घर में, जिनकी पढ़ाई के भी पैसे नहीं थे, खाने के भी लाले पड़ गए। भाई ने मुझे अपने पास बुला लिया और मेरे बच्चों का अध्ययन कराया। मैं अपने भाई का धन्यवाद करना चाहती हूँ। मेरे बेटे का जैसा ही 12th पूर्ण हुआ तो उसने सरकारी नौकरी की सोची, पर सबने कहा इतने छोटे बच्चे की कहाँ नौकरी लगेगी। मैंने आपकी कथा सुनना शुरू किया और रोज़ जल चढ़ाना शुरू किया और बाबा की कृपा ऐसी हुई बेटे की सरकारी नौकरी लग गई है। साथ ही मैं भी मेहनत करती हूँ, मेरा बेटा भी मेहनत करता है और बाबा की कृपा से मैंने ज़मीन खरीद ली है, उसी का आभार व्यक्त करने आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। रंजना जी पत्र लेकर आई। मेरे बेटे की उम्र 28 वर्ष है। मेरे बेटे के पेट में दर्द हुआ, हमने उसको नांदेड़ के हॉस्पिटल में दिखाया तो पता चला उसके पेट में गांठ हो गई है और डॉक्टर ने कहा इसका ऑपरेशन होगा। हमने ऑपरेशन कराया और ऑपरेशन की गांठ जांच के लिए गई तो उसमें कैंसर बता दिया और कैंसर बताने के बाद उसका कीमो चालू हो गया। कीमो के बाद शरीर बहुत कमज़ोर हो गया। उसे हमने दूसरे हॉस्पिटल लेकर गए पर आराम नहीं लगा। वहीं हॉस्पिटल में कोई चाय देने वाला आता है और बोलता है, और का रुद्राक्ष हो तो उसका जल शिवलिंग पर चढ़ाकर अपने बेटे को देना शुरू करो। हमारे पास रुद्राक्ष नहीं था, तब उसी चाय वाले ने हमें एक रुद्राक्ष दे दिया और हमने तांबे के कलश में जल भरकर रुद्राक्ष गलाकर वो जल शिवलिंग पर चढ़ाकर थोड़ा सा प्राप्त करके बेटे को दे देते और बेल पत्र को उसके पास रख देते। आज मेरा बेटा पूरी तरीके से ठीक हो गया है, उसी का आभार व्यक्त करने आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। कल्पना जी पत्र लेकर आई।
आपकी कथा सुनकर मेरे बच्चे को बल मिला है। आपकी कथा सुनकर मेरे बेटे ने चौगुनी मेहनत करी और शिवलिंग पर जल अर्पित किया, बेलपत्र चढ़ाना शुरू की और मेरा बेटा एमपीएससी की परीक्षा में पास हो गया है, सेल्स टैक्स इंस्पेक्टर में चयनित हो गया है और मेरे बेटे ने फिर से शिव के भरोसे नायब तहसीलदार बन गया है। फिर परीक्षा दी तो डिप्टी ऑफिसर बन गया और फिर से एमपीएससी की परीक्षा दी तो सहायक रजिस्ट्रार नागपुर बन गया है। उसी का आभार व्यक्त करने आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। चित्रा लेखा जी पत्र लेकर आई। मेरे पिताजी ने मुझे पानी पूरी का ठेला लगाकर पढ़ाया है क्योंकि मैं उनकी अकेली संतान हूँ। मेरे बड़े होने पर सब मेरे विवाह के कहने लगे कि इसकी कौन सी गवर्नमेंट जॉब लगेगी, पर मैंने कहा पापा मुझे मेरे पाँव पे खड़े होना है। मैंने दो से तीन बार एग्ज़ाम दिया पर सिलेक्शन नहीं हुआ। मैंने 2021 में आपकी कथा सुनी और मेरे अंदर बल आया और चौगुनी मेहनत करने लगी और शिव पर जल चढ़ाने लगी और बाबा की कृपा से मैं फार्मेसी ऑफिसर के पद में चयनित हो गई हूँ। उसी का आभार व्यक्त करने आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा आपसे निवेदन है कि आपको अपने बच्चों से कभी ये नहीं कहना है कि तेरे से नहीं होगा। आपको उसका विल पावर कम नहीं करना है। आपको अपने पति से नहीं कहना है कि आपसे नहीं होगा, आप कुछ नहीं कर पाओगे। आपको अपने पति का विल पावर कम नहीं करना है, बल्कि अपने पति और बेटे का मनोबल बढ़ाना चाहिए। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। रोहिणी जी पत्र लेकर आई। एक बार मेरे भाई को अचानक चक्कर आया और हमने उसे हॉस्पिटल लेकर गए तो डॉक्टर ने ब्रेन ट्यूमर बता दिया और कहा कि इसका ऑपरेशन होगा और ऑपरेशन के बाद ये उठेगा या नहीं कुछ कह नहीं सकते। पैसों की व्यवस्था की गई और हमने डॉक्टर की दी गई तारीख में हमने ऑपरेशन करा लिया, पर भाई उठा नहीं। एक बार आपकी कथा सुनी, मंदिर नहीं जाते थे तो मंदिर जाकर जल चढ़ाना शुरू किया और थोड़ा सा जल प्राप्त करके उसके मुख में डाल देते, बेलपत्र पास में रख देते और आज मेरा भाई पूरी तरीके से ठीक हो गया है और हम भाई बहन दोनों इस कथा पंडाल में सेवा प्रदान कर रहे हैं, उसी का आभार व्यक्त करने आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। पराया धन और पराई स्त्री आपके जीवन को बर्बाद कर देती है, इसलिए किसी का पड़ा हुआ धन मिल जाए, ज्वेलरी मिल जाए तो प्रयास करें कि वो उस तक पहुंच जाए। पराई स्त्री अच्छे से बात कर रही है फिर भी आपको उससे दूरी ही बना के रखना चाहिए। जितना समय आप अपने मोबाइल को देते हैं उतना समय अपनी पत्नी को दे के तो देखो। बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर। चाहते हैं कि हमारे बच्चे राम जैसे बन जाएं, स्वामी विवेकानंद जैसे बन जाएं। अपने बच्चों को राम बनने के लिए आपको कौशल्या बनना पड़ेगा, अपने बच्चे को कृष्ण बनाने के लिए आपको यशोदा माँ बनना पड़ेगा।
अपने बच्चे को शिवाजी बनाने के लिए जीजाबाई आपको बनना पड़ेगा। बढ़ते हैं आज की कथा की ग्यारहवीं जानकारी की ओर। आप अपने बच्चों को अभी समय नहीं दे रहे हैं। आप क्या चाहते हो कि बच्चे भी आपके बुढ़ापे में समय दें? ऐसा नहीं हो सकता। आपको रोज़ एक दो घंटे बच्चों के पास बैठकर बात करना चाहिए। अपने मोबाइल को छोड़कर अपने बच्चों को समय देना शुरू करें। बढ़ते हैं आज की कथा की बारहवीं जानकारी की ओर। हमने आपको पहले भी बताया है, गुरुजी ने कहा जब शरीर में कोई दवाइयाँ ना लगे तो कुंदकेश्वर महादेव का नाम साधारण नहीं होता है। बहुत बीमारियाँ हो रही हैं, दवाइयाँ कार्य नहीं कर रही हैं, तो दवाइयों को खाते समय आपको कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए दवाइयों को खा लेना है। हैं आज की कथा की तेरहवीं जानकारी की ओर। शुगर ज़्यादा हो रही है, हाई जा रही है, तो शिवलिंग पर चढ़ी हुई बेलपत्र को माता अशोक सुंदर के स्थान पर स्पर्श कराते हुए प्राप्त कर लें, गुरुजी ने कहा है, और उसका आचमन करना शुरू करें। दिन में दो बेलपत्र का आचमन करें। ज़्यादा शुगर होने पर तीन बेलपत्र का भी आचमन कर सकते हैं। इसके बाद शाम को जांच कराएं, आपकी शुगर ज़रूर नीचे आएगी। अब हम आपको बता दें, जिन्हें बेलपत्र खाने में दिक्कत होती है वो ना खाएं। और गुरुजी ने यहाँ तक कहा है, आप बेलपत्र को सुखोकर गोली बनाकर भी खा सकते हैं। उपाय करते समय श्रोता अपने विवेक का उपयोग अवश्य करें। हैं आज की कथा की चौदहवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, मंगल विवाह के लिए मनचाहे रिश्ते की प्राप्ति के लिए जल चढ़ाने की शुरुआत आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान से करना है। ध्यान से सुनिए, जिन लड़के या लड़कियों की शादी नहीं हो रही है, विवाह में देरी हो रही है, अच्छे रिश्ते नहीं मिल पा रहे हैं या अच्छे रिश्ते मिलते हैं पर मना हो जाती है या किसी भी प्रकार से विवाह में व्यवधान आ रहा है, तो आपको जल चढ़ाने की शुरुआत जो है माता अशोक सुंदरी के स्थान से करना है और पूरा जल शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देना है। बस आपको इतना ही करना है, आपको कुछ बोलने की भी आवश्यकता नहीं है। भोलेनाथ सब समझ जाते हैं और आपको अच्छे रिश्ते की प्राप्ति हो जाती है। अब ये उपाय आप रोज़ भी कर सकते हैं या किसी विशेष तिथियों में भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। जैसे सोमवार के दिन आप इस विशेष उपाय को कर सकते हैं, प्रदोष के दिन उपाय कर सकते हैं, मासिक शिवरात्रि में भी आप इस विशेष उपाय को कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगली पंद्रहवीं जानकारी की ओर। गुरुजी पंडित pradeep mishra जी की आगामी कथाओं की जानकारी इस प्रकार है। इस कथा के बाद जो अगली शिव महापुराण कथा रहेगी वो तीन सितंबर से सात सितंबर फुलेरा हरतालिका तीज शिव महापुराण कथा गुरुग्राम हरियाणा में रहेगी, जिसमें हरतालिका तीज पूजा से जुड़ी हुई जानकारी गुरुजी देंगे। बाद गुरुजी की जो अगली शिव महापुराण कथा है वो 12 सितंबर से 18 सितंबर सीहोर अग्रवाल धर्मशाला में रहेगी। और इसके बाद गुरुजी की जो अगली शिव महापुराण कथा रहेगी वो 20 सितंबर से 24 सितंबर कांटा धमतरी छत्तीसगढ़ में रहेगी। और सितंबर की जो आखिरी कथा रहेगी वो 26 सितंबर से 2 अक्टूबर नंदगांव नासिक में रहेगी। साथ ही गुरुजी ने बताया है कि 16 दिन श्राद्ध के जब आएंगे तो इस समय में जो कथाएं होंगी उसमें विठलेश्वर सेवा समिति द्वारा कथा स्थल में भी भंडारा होगा। सीहोर में तो भंडारा होगा ही, साथ में जहाँ जहाँ गुरुजी की कथा रहेगी वहाँ पर विठलेश्वर सेवा समिति की तरफ से भी भंडारा रखा जाएगा।
आज के इन उपायों से जुड़े मन में कोई सवाल या क्वेश्चन है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। साथ ही हमने एक व्हाट्सएप चैनल बनाया है जिसमें रोजाना की विशेष तिथियों की जानकारी आपको प्राप्त होगी। उसकी लिंक हमने बॉक्स में पिन कर दी है, आप उस लिंक को टच करके हमारे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको आज का वीडियो ज़रा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।